इसके पहने वीडियो में मैंने आचारांप्चन सुक्र जी की जीवन बर्चे के विशय पर चर्चा किया था इस वीडियो में पच्छादर्श हिंदी अध्या एक आचारांप्चन सुक्र जी का निवन्त मिधता पर पिचार किया जाएगा जो जीवन के लिए बहुत ही महात्वपूर रांप्चन सुक्र जी ने अपने पिचार प्रस्तु किये हैं इस दो पेटा पहला अद्ध्र जो हम आपको पढ़ाना चाहते हैं जम कोई इवा पुरुश यहां से और कोई सहारा रहता कोई अच्छा मित्र नहीं मिलता है और कोई सहारा मिलता है तो कहने का मेरे मतलब है हम आपको ब्याख्या पढ़ा जाते हैं लेकिन ब्याख्या पढ़ाने के पहले हम सभी जानते हैं कि शंदर्वपी आउसकता होती है तो बेड़ा कहले क्या आउसकता होती है शंदर्वपी शंदर्व की तो देखे शंदर्व दो प्रकार के होते हैं एक बुक में साड में दिखा होता है जैसे प्रस्तोत दद्खंड हमारी पाठ पुस्दक हिंदी के मित्ता नामक पाठ से लिया गया है इसके लेखक आजार राम्चन शुपल जी हैं तो ऐसा रहता है तो थोड़ा रोचकता प्रदाम करें लेकिन जो हमारा शंदर्व होता है शंदर्व जितने ज्यादा रोचक होगा उतने ज्यादा व्याख्या पर अट्रेक्शन वड़ता है यानि जो यह ग्योंडर होता है वो उतने ज्यादा अट्रेक्ट होता है तो जो हम हम थोड़ा रोचकता पूर आपको बदाने कोशिज करेंगे संदर्व। प्रस्तुत रश्नियां हमारी पाठ पुस्तर हिंदी के मित्ता नामर निवंध से संकलित की गई हैं। इस निवंध के निवंध का आलोचना संग्राठ आजार रांचंडर शुक्ल जी हैं। तो यह हम ऐसे लिखते हैं तो थोड़ा रोचकता बढ़ जाती है। अगला आता है आपका प्रशंग। प्रशंग आता है। तो प्रशंग में क्या है इन पंक्तियों में आजार रांचंडर शुक्ल जी ने मित्र बनाने की सतरकता। पर यानि हम अपने मित्र का चुनाव करते समय किन-किन यानि बिंदूं पर होस्यार रहें या सतरक रहें। इसके पिसाय में उन्होंने बात की है। अब बेटा इसके आगे आपको फिल मैं ब्याख्या। इसकी ब्याख्या के पिसाय में हम आपके समक्य अपने विजार रखना चाहते है। जब कोई इवापूरुष अपने घर से बाहर निकलकर बाहरी समसार में अपनी इस्थिक जमाता। इवापूरुष का बेटा मतलब होता है कि वहाँ लड़का जो 15 वर्ष से उपर या 18 वर्ष से उपर की आयू का जब व्यक्ति हो जाता है या इस आयू के बीच में होता है तो उसको इवा कह जाता है। तो वो जब बाहरी संचान है बाहरी का मतलब जब अपने दोस्त गयरा बानाने कोशिश करता है तब पहली कठिन्ता उसे मित्र चुनने में पड़ती है। कठिनता है कि वो मित्र कैसा बनाने उसको मित्र बनाने वाली बहुत बड़ी यानि जह कठनाई एक बहुत बड़ी समस्या उसके सामने आती है यदि उसकी इसकी बिल्कुल एकांत और निडाली नहीं रहती तो उसकी जान पहँचान के लोग धड़ाधर पढ़ते जाते हैं कहने का मतलब है कि जब यदि उसकी जो इस्थित है उस बैक्त की यदि एकांत वाशियो नहीं है यानि वो अपने में ही मस्त नहीं रहता है तो जान पहँचान के लोग अकसमात बढ़ते जाते हैं लेकिन पहँचान बढ़ाना अलग बात है और एक मित्र बनाना अलग बात है क्योंकि मित्र का जीवन में बहुत बड़ा महत्त होता है इसलिए मित्र बनाना बड़ा कठिन होता है और थोड़े ही दिनों में कुछ लोगों से उसका हेल में हो जाता है यही जो है जो है मिलता जुलता है लोगों से तो थोड़े ही दिन में महीने तो महीने में क्या होता है कि हेल मेल यानि कुछ लोगों से उसका मेल मिलाब बन जाता है यदि यही हेल मेल बढ़ते बढ़ते मितता के रूप में पारित हो जाता है कह रहे हैं कि फिर यही जो हेल मेल होता है आपसी बादशीत होती है आपसी थोड़े बहुत विचार जो होते हैं इनहीं से भीरे भीरे बता रहे हैं कि यही जो हेल मेल होता है यह जह है मितता में क्य होता है यानि बदलने लगता है कि मित्रों की चुनाओं की उपयुकतता पर उसके जीवन की सफलता निर्मार होती है अब बेड़ा बता रहे हैं राम जैन्सुर्णी कि जो मित्रों की उपयुकतता है उसी पर व्यक्ति का जीवन निर्भर होता है, यानि कहने का मतलब है है कि यो व्यक्तिका भविश होता है, जो व्यक्तिका शोहाव होता है, जो उसकी शफलता होती है, वो उसके मित्रों पर ही निर्भर होती है, क्योंकि संगतिका गुप्त प्रभाव हमारे आचन पर बड़ा भारी पड़ता है, परट जहें परता है से कवीड दाजी ने लिखा हैं शंगत से गुन होती है, शंगत से गुन जां बांस थांस की मीशरी एकह भाव बितार, कहा दियां कि संगत, संगत से गुन होता है, यानि संगत अच्छी है तो व्यक्ति के अंदर अच्छे गुड़ों विक्षित यदि संगत बुई है तो व्यक्ति के अंदर बुरे कुडों का मिकाश होगा है थोड़ा शाव उदाहन है थोड़ा शाव उदाहन है कि हम एक दुगान पर मिठाई लेने जाती है हलवाई क्या करता है वो दिप्पे में रख करके मिठाई को तौल देता है अब देखे यहां पर उस कागज यानि जो दप्ती का कागज है को छे साथ आठ रुपे दथ रुपे खिलो और मिठा दो धाईश रुपे खिलो लेकिन उस कागज ने मिठाई किये मिठाई से इसलिए वो मिठाई के भाव बिखता है कहने का मतलब यह है कि हमारा मित्र कैसा है यदि हमारा मित्र अच्छा है तो हम अच्छे है मित्र खड़ाब है तो कुछ न कुछ तो अउगड़ उसमें जरूर आए तो करें बांस फांस की मिश्री एकई भाव है बांस की फर्कियों में मिश्री जमाई जाती है और जो वो तौली जाती है तो जो बास की लकड़ी होती है वो मिसरी के भाव में ही भिख जाती है अब देखिर संगत का अशर कि कहा गया कि कदली सीप भुजंगमुख स्वात येख गुंती यह सिस्ँजंगत वैडिये ताई सो एफट है तो क्या है विड़ा स्वाती न च्छत्र न एक होता है उसमें एक मांदलेश और योग होता है उस मांदलेश और योग में जो वरृS. होती है तो ऊसकी जो बून्द होती है वर्षा की यदि वो केला में पढ़ जाती है तो कपूर बन जाता है यदि वो शर्क के मुँँ में पढ़ जाता है हलाहल बन जाता है बिस बन जाता है और शीव के मुँख में पढ़ जाता है तो वही जल, वही जल की गूंत मुती बन जाता है तो ये बड़ा मिटता का अशर है तो वही राम चर्शुल जी ने बताने की कोशिज किया है कि कहे रहे हैं कि शंगत का गुप्त प्रभाव हमारे आचन पर बड़ा भारी पड़ता है जो शंगत का प्रभाव होता है वो व्यक्त के आचन पर गुप्त रूप से पड़ता है यानि कहने का मतलब है कि वो दिखाई नहीं पड़ता है लेकिन उसका सुभाव, उसकी सोंच, उसकी चाल्धाल ये सब शंगत से क्या होता है बदलने लगता है जब हमारा चित कोमल आगे करें कि जब हम ऐसे समय में समाज में प्रवेश करके अपना काज प्रारम करते हैं जबकि हमारा चित कोमल और हर तरह का संदकार गहण करने योग रहता है देखे बड़ा बात ये है कि इवावस्था है इवावस्था में व्यक्ति क्या है एक समझे कोमल पत्ते की भाद है और ही वो परिपको नहीं हुआ है तो जब वो कोमल है उसको इधर मोड दिया जाएगा उधर को वो मोड जाएगा जैसा ढ़ला जाएगा वो ऐसा ढ़ल जाएगा ये ते बिटा कच्छी मिट्टी है कुमार के वहाँ वो मिट्टी बनाता है जिस सांचे में उस मिट्टी को डालता है वो चीज़ो तैयार कर लेता है चाहे वो हंडी बनाए, चाहे दीपक बनाए, चाहे कुल हड बनाए, जैसा वो चाग पर चड़ाता है और जैसा चाहता है वैसा वो बना देता है हमारे भाव अपरिमार्जित और हमारी प्रवति अपरिपक को रहती है, कह रहे हैं कि हमारे भाव जो हैं वह अपरिमार्जित रहते हैं, यह परिमार्जित नहीं रहती हैं और हमारी जो प्रवित्य होती है वो अपरिपक होती है यानि जब हम बाहरी समाज में निकलते हैं जब व्यक्ति हिवा होता है तो वो परिपक को नहीं होता है हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्च के समाग है अभी मैंने बदाया कि जो कुमार कच्ची मिट्टी बनाता है वो जिस सांचे में उस मिट्टी को डाल देता है वैसा ही जह है पुतला वैसी ही वर्थ बन करके सामने निकलाती है जीशें ओर जिस जो जिस रूप में चाहें उस रूप कारें चाहें वह राशत बनावें चाहें देवतां। देखें या उस मिट्टी को राशत के सांचे में डाल दिया जाएगा। यbling सांचें डाल दिया तो उस मिट्टी ने जैज roughrun मित्ता करना बेड़ा बड़ा कठिन है और मित्ता का मंत्र समझना भी बहुत कठिन है और मित्र बनाना भी बहुत कठिन है एक कहानी के माद है मित्ता होती है दूध और पानी की जैसे मित्ता मचली और पानी की हुई तो मचली पानी से सच्ची मित्ता करती है लेकिन पानी सच्चा मित्र मचली का नहीं है रहीम दाजी ने कहा हैं कि जाल पड़े जल जाति बहए जब तालाव में जाल पड़ता है तो पानी बहए जाल पड़े जल जाति बहए ताजी मनीन को मुह मनीन नीन सोता पेटा मचली मचली के मोह को प्रेम को छोड़ करके पानी बहए जाता है लेकिन मचली पानी से वह भी प्रेम करती है रहीम दाजी के दर रहीमन मचली नीर को फिर भी मचली पानी को ताउन छोड़ जोड़ यानि पानी धोखा देता है लेकिन मचली जो है पानी से सच्चा प्रेम करती है जब कि पानी दोखा दे देता है तो यदि मित्ता की जाए तो सची मित्ता होनी जाए मित्त रहिशा हो जो सुख दुख में बराबर साथ दे जैसे पानी और दूद की मित्ता भाई दूधिया दूद लिये केल में डारा पानी ने दूद से कहा दूद हमको मित बना, दूद ने कहा कि मित तो बना लेगे, कीमत तो तुम्हारी बढ़ जाएगी, लेकिन समस्या आ जाएगी, पानी ने कहा कोई बात नहीं, है न, हम प्रेम करेंगे तो जब हम मर जाएंगे तब आपके उपर हम अशराने देखें, तो भाई, पानी से दूद ने कहा श्वागत है, आजएगी, दूदिया ने उठा करके केन में पानी को डाउट हूँ, अब पानी बहुत खुल सा है कि हम दूद बन गए, हमारी उपयोगता, हमारी जद, श्वागिमान दूद जैसा हो गया, दूद और पानी केन में भर करके पहुँच गए, कहा हलवाई के दुकान पर, हलवाई ने कहा, इसमें पानी है, दूदिया ने कहा, पानी है, तो कराई पर चढ़ा करके देखें, आप जब हलवाई ने भर्ठी पर चढ़ाया, दूद और पानी दोनों मित्रों को, दूद ने कहा, पानी से मित्रों, संकट में पस गए, पानी ने कहा, कोई बात नहीं है, हमने मित्रता किये, पहले मैं अपने प्राण दूँगा, उसके बाद आपके उपर आँ चाने, तो शमर्षिया के आती है, कि दोनों पानी जलने लगता है, पानी जल जाता है, ताब दूद अपना मित्र खोजने लगता है, तो वो उबाल मानने लगता है, तो हलवाई कहता नहीं अभी है, तो पानी का चीटा मार देता है, दूद सांथ हो जाता, यानि यही करम करते करते दूद और पानी दोनों शमात हो जाते हैं, और जब दोनों मित्र खो जाते हैं, तो दोनों का नाम बदल करके एक तीसरा नाम आता है जिसको कहता कोया तो यह वेटा मित्रता है सक्ची मित्रता इसको कहते हैं कि मित्र ऐसा होना चाहिए पानी और दूद्चेंशा ऐसे लोगों का साथ करना हमारे लिए बुरा है कैसे लोगों का भीया जो हमसे अधिक दर्षंकल्प की है यानि दर्षंकल्प का होना जरूरी है लेकिन वह हमसे ज्यादा दर्षंकल्प के ना हो कि हर बात उनकी हमें मानना पड़े चाहे अच्छी हो चाहें क्योंकि हमें उनकी हर बात बिना बिरूद के मान लेनी पड़ती है तो कहने का मतलब है राम्टर शुबली कह रहे हैं कि में तर्ष अंकल्पी जाला नहीं होना चाहिए क्यों क्यों नहीं होना चाहिए क्योंकि उसकी हर बात हमको बिना बिरूद के हुए माननी पड़ेगी हो, चाहे बात अच्छी हो, चाहे बोही हो, इसलिए बहुत दर्शंकल्पी ही मित्र की आउ सकता नहीं है, आगे कह रहे हैं कि पर ऐसे लोगों का साथ करना और जुरा है, जो हमारी ही बात को उपा रखते हैं, चापलूस मित्र, है ना, चापलूस मित्र की जरूरत नहीं है, है ना, आवाज बेटा चापलूसी का जबाना है, चाहे राजनीति का शेत्र हो, चाहे सिच्छा शेत्र हो, चाहे बहुता शेत्र हो, शब कहीं चापलूसी का जबाना, लेकिन मित्र यो हो, वो चापलूस नहीं होना चाहिए, चापलूस आपको अगले वीडियो में शेवा करने के लिए फिर उपार्तित होंगे।